जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Dream Girl 2 ऐसी पहली मूवी नहीं है जिसमें कोई लड़का लड़की बन रहा हो, लेकिन उसके बावजूद भी Dream Girl 2 से ड्रीम गर्ल वाली वो वाइब नहीं आ रही। कल ये मूवी रिलीज़ होने वाली है, ऐसे में अब इसको लेकर काफ़ी चर्चाएं हो रही हैं। ओ एम जी 2 और gadar के तूफान के बीच में आखिर कैसे टिकेगी ड्रीम गर्ल, ये एक बड़ा सवाल है। आयुष्मान खुराना हर नए किरदार में जैसे अपने टैलेंट का एक नया लेवल बड़े पर्दे पर लेकर आ ही जाते हैं। उनके किरदारों में से किसी एक को सबसे दिलचस्प कहना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन 2019 में आई ड्रीम गर्ल में जब वो स्क्रीन पर लड़की की आवाज़ में फ़ोन पर बतियाते नजर आए तो जनता को काफ़ी मज़ा आया। लड़की की आवाज़ में फ़ोन पर लड़कों से बात करना रियल लाइफ में कई लोगों ने बतौर प्रैंक देखा और सुना होगा, मगर ड्रीम गर्ल में आशिकों के टूटे दिलों को मरहम लगाती पूजा के अवतार में आयुष्मान को इतना पसंद किया गया कि ये फिल्म अब तक उनके करियर की सबसे कमाऊ फिल्म बन चुकी है। अब आने वाले शुक्रवार को इसका सीक्वल Dream Girl 2 थिएटर्स में रिलीज होने के लिए तैयार है। फिल्म का ट्रेलर दो हफ्ते पहले रिलीज किया जा चुका है। पिछली बार से कहानी आगे बढ़ाते हुए डायरेक्टर राज शांडिल्य ने इस बार सबसे नया काम ये किया कि अब तक सिर्फ फ़ोन पर ही आ रहा आयुष्मान का फीमेल अवतार पूजा अब रियल लाइफ में स्क्रीन पर उतर आया है। यानी इस बार आयुष्मान सिर्फ पूजा बनकर फ़ोन पर बात नहीं कर रहे, बल्कि लड़की के गेटअप में खुद पूजा बने भी नजर आ रहे हैं। बहुत लोग ट्रेलर देखकर लड़की के रोल में उतर आने के लिए आयुष्मान की तारीफ भी कर रहे हैं, लेकिन Dream Girl 2 के इस पूरे सेटअप में एक बहुत बड़ी दिक्कत है। किसी व्यक्ति का किसी दूसरे जेंडर से जुड़े गेटअप में तैयार होना क्रॉस ड्रेसिंग कहा जाता है। जैसे एक पुरुष का महिला के कपड़ों में तैयार होना या एक महिला का पुरुषों के कपड़ों में तैयार होना। बहुत से ट्रांसजेंडर लोग अपनी जेंडर आइडेंटिटी को एक्सप्रेस करने के लिए क्रॉस ड्रेसिंग करते हैं और उनके लिए ये एक इमोशनल चीज़ होती है। लेकिन ड्रामा या परफॉर्मेंस के लिए क्रॉस ड्रेसिंग का इतिहास बहुत पुराना है, सिनेमा से भी कहीं ज़्यादा पुराना। प्राचीन ग्रीस से लेकर शेक्सपियर के दौर यानी कि 16वीं शताब्दी तक में इसका जिक्र मिलता है। वेस्टर्न कल्चर में क्रॉस ड्रेसिंग से जुड़ी एक आर्ट फॉर्म भी, जिसे ड्रैग कहा जाता है। ड्रैग का मकसद जेंडर आइडेंटिटी को तोड़कर अपनी विट या फिर शख्सियत की मजबूती को दिखाना हो सकता है, यानी ये डिस्प्ले करना कि आपकी शख्सियत जेंडर डिफाइन करने वाले कपड़ों तक सीमित नहीं है। लेकिन इसी क्रॉस ड्रेसिंग का इस्तेमाल ऐसी कॉमेडी करने के लिए भी होता है जिसमें भद्दापन और फूहड़ता हो सकती है। इसे कुछ हिंदी फिल्मों से समझा भी जा सकता है। अमोल पालेकर की दायरा, इसमें निर्मल पांडे ने एक ट्रांसवेस्टाइट थिएटर एक्टर का किरदार निभाया था, जो स्टेज पर महिला का किरदार निभाता है। उसे एक ऐसी महिला सोनाली कुलकर्णी से प्यार हो जाता है जो कि गैंग रेप सर्वाइवर है और अब अपनी पहचान छुपाने के लिए क्रॉस ड्रेसिंग का ये इस्तेमाल करता है और वो पुरुष की तरह रह रही होती है। इस इमोशनल लव स्टोरी में शानदार काम करने के लिए निर्मल पांडे को फ्रांस के एक फिल्म फेस्टिवल ने बेस्ट एक्ट्रेस कैटेगरी में अवार्ड भी दिया था। इसी तरह एक उदाहरण कमल हसन भी है, चाची 420। उन्नीस सौ सत्तानवे में कमल हसन का ये जो किरदार था वो अपनी बेटी से मिलने के लिए चाची का गेटअप बनाता है। मराठी सिनेमा में जोगवा, नटरंज और बालगवर ये 2011 में आई क्रॉस ड्रेसिंग करने वाले पुरुषों को पूरे सम्मान के साथ बाकी किरदारों की तरह बराबरी से ट्रीट किया गया था।
क्रॉस ड्रेसिंग के कॉमिक रिलीज के लिए इस्तेमाल करने का सबसे बड़ा एग्जाम्पल लावारिस फिल्म का मेरे अंगने में गाना है। इस गाने में अमिताभ बच्चन एक पार्टी में रंग जमाने के लिए पहले सूट फिर साड़ी पहनी महिला बने हुए नजर आए थे। गोलमाल रिटर्न्स में अजय देवगन, तुषार कपूर, श्रेयस तलपड़े क्रॉस ड्रेसिंग करते हुए नजर आए थे। एक महिला के रूप में तीनों जैसे दिख रहे थे, उसे काफ़ी अजीब कहा गया था। क्रॉस ड्रेसिंग को सबसे हल्के तरीके से कॉमेडी के लिए यूज़ करने का आरोप द कपिल शर्मा शो पर काफ़ी लगता है। इस शो पर कई बार तो महिला बने पुरुष एक्टर्स ने ऐसे एक्ट किए जो महिलाओं के लिए बेहद भद्दे थे। एक फिल्म में जब पुरुष किरदार क्रॉस ड्रेसिंग करते हैं तो ये याद रखा जाना चाहिए कि उस पर्टिकुलर समय के लिए वो जो कुछ कर रहे हैं वो एक महिला के तौर पर कर रहे हैं, इसलिए वो अगर महिलाओं के तौर तरीकों बर्ताव का भद्दा मजाक बनाते हैं तो ये असल में महिलाओं को अपमानजनक लगता है। कॉमेडी के लिए स्त्री विरोधी विजुअल्स लैंग्वेज का इस्तेमाल एक बेहद आलस भरा और नॉन क्रिएटिव तरीका है। ऊपर से क्रॉस ड्रेसिंग को हल्की कॉमेडी के तौर पर दिखाया जाना ट्रांसजेंडर कम्युनिटी की भावनाओं को भी ठेस पहुंचाता है। इस तरह देखना होगा कि Dream Girl 2 की दिक्कतें काफ़ी बढ़ सकती हैं। ड्रीम गर्ल से Dream Girl 2 तक कहानी कैसे बदली, इस बारे में बात कर लेते हैं। पहली बार आयुष्मान ने जब बड़े पर्दे पर पूजा की आवाज़ निकाली तो वो बेरोजगारी का एक बहुत बड़ा शिकार था। ड्रीम गर्ल में करम मतलब कि आयुष्मान को तमाम पढ़ाई लिखाई के बावजूद भी नौकरी नहीं मिलती और उसके पिता पर एक बड़ा लॉन है <laughs> जिसे चुकाना बहुत ज़रूरी। तब वो मीठी बातों के ज़रिए फ़ोन पर पुरुषों का दिल बहलाने वाली एक कॉल सेंटर जा पहुंचता है, जैसा कि छोटे शहरों में अक्सर होता ही है। रामलीला और रामलीला में महिला किरदार पुरुष ही निभाते हैं। करम भी बचपन से इस तरह के किरदार निभाता आ रहा है, इसलिए उसे लड़की की आवाज़ में बात करना आता है। इसी टैलेंट को वो अपनी बेरोजगारी दूर करने के लिए इस्तेमाल करता है। क्लाइंट्स के साथ उसकी रेपुटेशन कुछ ज़्यादा अच्छी हो जाती है और वो सभी अब पूजा से मिलना चाहते हैं, जिसका रियल लाइफ में कोई अस्तित्व ही नहीं। यही कहानी में कन्फ्यूजन की जड़ बनता है और सिचुएशन कॉमेडी से भर जाती है। लेकिन Dream Girl 2 का ट्रेलर जो कहानी कह रहा है वो पहली फिल्म से बिल्कुल अलग है। इस बार करम क्रेडिट कार्ड बिल ना चुका पाने जैसी वजहों के लिए पूजा बनकर हुआ इधर उधर भटकता हुआ नजर आ रहा है। उसकी गर्लफ्रेंड का पिता उसे जब चमकाकर पैसे अरेंज करने के लिए कह रहा था कहता है, तब वो पूजा का रूप ही बना लेता है और ट्रेलर में ही वो पूजा बनकर नाइट क्लब जैसी जगहों पर डांस करता नजर आता है। एक सीन में तो उसे एक रात के लिए किसी से शादी करने का ऑफर भी मिलता है और वो पैसों के लिए ये सब करने को राजी हो जाता है। सबसे बेसिक चीज़ तो ये कि करम का पूजा बनकर लोगों के साथ ये सब करना अपने आप में एक फ्रॉड ज़्यादा है। ऊपर से पूजा का किरदार अभी ट्रेलर में ही कई जगह कैरिकेचर भरा नज़र आ रहा है। सिर्फ ट्रेलर में ही कई पुरुष किरदार क्रॉस ड्रेसिंग कर लड़की बने आयुष्मान के पीछे जिस तरह पड़े नजर आ रहे हैं वो अपने आप में बहुत गलत है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ही, यहाँ करम भले पुरुष है लेकिन पूजा बनने के बाद वो एक महिला है। क्या एक महिला को पूजा जैसे हाल में बड़े पर्दे पर दिखाया जाना एक बैड टेस्ट में नहीं आता? ट्रेलर में ही पूजा को एक लड़के से शादी के बाद सुहागरात की सिचुएशन में दिखाया गया है। पूजा जो असल में तो करम है, डरी सहमी है कि ये लड़का उसके साथ न जाने क्या करेगा। क्या इस तरह की सिचुएशन में किसी महिला किरदार को स्क्रीन पर इमेजिन किया जा सकता है?
ड्रीम गर्ल में जैसे पूजा सिर्फ एक आवाज़ थी, वैसी सिचुएशन में सीक्वल के लिए भी बहुत क्रिएटिव प्लॉट सोचे जा सकते थे, लेकिन क्रॉस ड्रेसिंग को थिएटर में कॉमेडी के लिए इस्तेमाल करने से बचा जा सकता था। क्रॉस ड्रेसिंग आर्ट को जेंडर की बाउंड्रीज से मुक्त तो करता है, लेकिन इसे अगर सावधानी से डील ना किया जाए तो ये बहुत डिस्टर्बिंग भी हो सकता है। ट्रेलर से तो Dream Girl 2 की कहानी इस लकीर के उस तरफ नज़र आती है। अब देखना यह होगा कि फिल्म में नैरेटिव के साथ ये मामला और कैसा दिखलाई पड़ता है। हो सकता है बड़े पर्दे पर आयुष्मान के इस एक्ट को जस्टिफाई करने के लिए फिल्म में आपको कोई मैसेज टाइप का सीन मिले। शायद Dream Girl 2 के आखिर में आयुष्मान का किरदार कहे कि एक महिला बनकर उसने जो कुछ महसूस किया उससे समझ में आया कि मर्दों ने महिलाओं के लिए माहौल कितना भयानक बना रखा है। लेकिन क्या इससे उनका स्क्रीन पर महिला बनकर ऐसी हरकतें करना जस्टिफाई हो जाएगा जो महिलाओं का ऐसा मजाक बनाता हो? देखते हैं फिल्म का, फिल्म इस सवाल का कोई जवाब दे पाती है या नहीं। यह सब कुछ एक फिल्म ही तो है कि मोड में एक बार फिर से कह दिया जाता है। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।